Welcome to Mansi Rasoi Queen. मेरे अपने चैनल manshi rasoi queen में आप सबका मैं स्वागत करती हूँ। आज मैं कॉर्न की रेसिपी लेकर आई हूँ। कॉर्न बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है सेहत के लिए और अभी मार्केट में बहुत ही इजीली कॉर्न मिल जाता है। तो ये मैंने फ्रेश कॉर्न लिया है। अभी हम क्या करेंगे, एक पतीला लेंगे और इसमें 1 कप के करीबन पानी लेंगे। पानी को थोड़ा सा गर्म होने देंगे और इसमें जो है हम डाल देंगे अपना कॉर्न। तो कॉर्न को डालने के बाद इसको जो है थोड़ा सा गर्म करना है। 2-3 मिनट ही हम इसको गर्म करेंगे, ज़्यादा गर्म नहीं करना है हमें। तो ये मैंने कॉर्न डाल दिया है और उसके बाद जो है थोड़ा सा हम चला देंगे इसको और चलाने के बाद जो है इसको हम थोड़ा सा उबलने के लिए छोड़ देंगे। तो इसमें हमने थोड़ा सा नमक भी डाल दिया था जिससे कि ये थोड़ा सा अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए कॉर्न जो है उबल कर तैयार हो गया है। इसको हम छलनी में छान कर निकाल लेते हैं और थोड़ा सा ठंडा करेंगे। कॉर्न जैसे ही ठंडा हो जाएगा हम अलग से एक बाउल लेंगे और इसमें जो है अपना कॉर्न डाल देंगे। अभी हम डाल देंगे इसमें कॉर्नफ्लावर। तो यहाँ पर मैंने 2 चम्मच कॉर्नफ्लावर का यूज़ कर रही हूँ छोटे चम्मच से, और इसमें थोड़ा सा हम नमक डालेंगे और इसको जो है अच्छे से मिक्स कर देंगे। प्लीज़ फ्रेंड्स सपोर्ट कीजिएगा, फुल वॉचिंग ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी पसंद आए लाइक सब्सक्राइब शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि आने वाले रेसिपी की नोटिफिकेशन आप सबको जल्दी से मिल सके। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और प्लीज़ वीडियो को स्किप ना करें, एक वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है। तो ये मैंने कॉर्न को अच्छे से मिक्स करके रख दिया है साइड में। अभी जो है कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है और मैं समय को देखते हुए मैंने तेल पहले ही गरम करने के लिए पैन में रख दिया था। तेल जैसे ही गरम हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे अपना कॉर्न और कॉर्न डालने के बाद जो है इसको थोड़ा थोड़ा करके ही हमें कॉर्न डालना है और इसको जो है फ्राई कर लेना है। इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फ्राई करने में। तो ये हम थोड़ा थोड़ा करके ही कॉर्न डालेंगे और इसको फ्राई करके निकाल लेंगे, एक साथ में सारा फ्राई नहीं करेंगे। तो ये देखिए ये फ्राई हो गया है और इसको है जो है हम निकाल लेते हैं और इसमें जो है तेल नहीं रहना चाहिए। तो ये कॉर्न मैंने निकाल लिया है। अब हम दोबारा से इसी पैन में हम दोबारा से दूसरा वाला जो कोट है वो डाल देंगे और ये कॉर्न को भी अच्छे से फ्राई कर देंगे। तो हम एक साथ में फ्राई नहीं कर रहे हैं जिससे कि इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है ना, तो इसलिए हम इसको एक साथ में फ्राई नहीं कर रहे हैं। इसको भी हम हल्का सा फ्राई करके निकाल लेते हैं। तो ये साइड में मैंने और एक पैन ले लिया है दोबारा से और जैसे पैन गर्म होगा हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच बटर और थोड़ा सा रिफाइंड तेल डाल देंगे और इसको जो है हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे। तो कॉर्न जो है ना वो बटर में बनाने में ना बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। इसमें हम थोड़ा सा सब्जी डाल देंगे, टमाटर, शिमला मिर्च और हरी मिर्ची, इसको बारीक करके काट लिया है और इसको जो है हम पैन में डाल देंगे और थोड़ा सा चला देंगे। तो आज का जो ये कॉर्न की रेसिपी है ना बहुत ही स्वादिष्ट, हेल्दी लगता है खाने में। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको भी पसंद आएगा, साथ में आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा। तो इसको थोड़ा सा चला दिए हैं हम। अभी जो है एक कटोरी लेंगे और इसमें डालेंगे ग्रीन चिली सॉस। तो ग्रीन चिली सॉस में नमक रहता है, इस बात का आप ध्यान रखें। और इसमें डाल देंगे टमाटर सॉस। टमाटर सॉस और ग्रीन चिली सॉस को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसमें कॉर्न में जो है हमने थोड़ा सा पहले ही नमक डाला था और ये जो ग्रीन चिली सॉस है इसमें भी ऑलरेडी नमक रहता है। तो मैंने ग्रीन चिली जो सॉस जो है नाप के देखेंगे तो 1 चम्मच होगा और ग्रीन चिली सॉस में नमक काफ़ी रहता है, तो इसलिए नमक आप अपने हिसाब से ऐड करें। ग्रीन चिली सॉस को अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। और अभी जो है हमारे शिमला मिर्च और टमाटर जो हम फ्राई कर रहे हैं ये हल्का सा नरम हो गया है। अभी हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे हल्दी पाउडर और थोड़ा सा डाल देंगे हम जीरा पाउडर। तो जीरा पाउडर से ना इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। और इसमें जो है थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद जो है हम इसको थोड़ी देर के लिए पकाना होता है, जिससे कि सब्ज़ी जो है अच्छे से पक जाए और मसाला जो है जले नहीं। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा पानी डाला है इसमें और पानी डालने के बाद इसको जो है हमें मिक्स कर देना है। और अभी जो है थोड़ा सा और पानी डाल दिए है। और अभी हम ये जो टमाटर शिमला मिर्च है इसको हल्का सा मैश कर देंगे मैशर से, जिससे कि ये और ज़्यादा बढ़िया लग जाएगा, पेस्ट जैसा बन जाएगा इसका। आप चाहे तो इसका पेस्ट भी बना सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर पेस्ट नहीं बनाया है। इसको मैश करके ही थोड़ा सा हम पेस्ट जैसा बना लेंगे। तो ये देखिए ये बहुत अच्छे से मैश हो गया है और इसका पानी जो है वो भी सूख गया है। अभी हम इसमें डाल देंगे अपना कॉर्न और कॉर्न डालने के बाद जो है हम इसको मिक्स कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं मैंने कॉर्न डाल दिया है सारा और इसको जो है हम थोड़ा सा मिक्स कर देते हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड रेसिपी पसंद आए लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाले रेसिपी की नोटिफिकेशन आप सबको जल्दी से मिल सके। तो ये देखिए मैंने कॉर्न डाल दिया है और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे पहले।
बहुत ही बढ़िया और टेस्टी लगता है। इस रेसिपी को भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अभी जो हमने सॉस बनाकर तैयार किया था ना, वो सॉस हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देने वाली बात यह है, इसमें मैंने नमक अभी तक नहीं डाला है क्योंकि मैंने नमक कॉर्न में पहले ही फ्राई करने से पहले थोड़ा सा नमक डाल दिया था। और हमारी जो ग्रीन चिली सॉस है इसमें ऑलरेडी बहुत नमक रहता है, तो मैं यहाँ पर नमक का यूज़ नहीं कर रही हूँ। आप चाहे तो हल्का सा नमक अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स करके, नमक डालकर मिक्स करके इसको छोड़ दें। अब हम क्या करेंगे, हमारा कॉर्न जो है फ्राई हो गया है और इसके ऊपर जो है हम एक चीज़ डाल देंगे। चीज़ डालने के बाद हम इसको लीड लगाकर 2-3 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो ये देखिए मैंने चीज़ डाल दिया है और चीज़ डालने के बाद जो है हम इस कॉर्न को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये कॉर्न अच्छे से जो है पिघल गया है और इसको चीज़ के साथ में, कॉर्न के साथ में मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारा कॉर्न का जो चाट है वो बनकर तैयार हो जाता है। इसमें डाल देंगे अभी टमाटर और हरी मिर्ची बारीक कटी हुई और थोड़ा सा प्याज डाल देंगे इसमें और डालने के बाद थोड़ा सा इसको मिक्स करेंगे। कॉर्न चाट बना रहे हैं तो चाट मसाला तो पड़ना ही है, तो हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच के करीबन चाट मसाला। और चाट मसाला डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे नींबू का रस। ये देखिए नींबू का रस इसमें डालना ज़रूरी है, इससे काफ़ी बढ़िया टेस्टी बनता है। तो ये हम नींबू का रस डाल दिए हैं। अब जो है हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे पहले, और मिक्स करने के बाद जो है हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत ही बढ़िया लगता है। इसमें हम डाल देंगे 1 चम्मच के करीबन मियोनीस। तो मियोनीस जो है ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं या फिर स्किप कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक प्लेट में जो है निकाल लेंगे। तो ये देखिए आज की रेसिपी जो है रेडी है। तो रेसिपी कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं और एक रेसिपी में, तब तक के लिए thank you so much.